दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से HealthFIX हिंदी चैनल में। दोस्तों आज का टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। आज का टॉपिक है खून की कमी कैसे पूरी करें। दोस्तों अगर आपकी बॉडी में खून की कमी हो जाए तो खून जो है हमारी बॉडी का आधार है, जिसके ऊपर बहुत सी चीज़ें डिपेंड करती हैं, सारे ऑर्गन डिपेंड करते हैं, क्योंकि खून जो है इसमें हीमोग्लोबिन होता है और हीमोग्लोबिन ही हमारी बॉडी में ऑक्सीजन को पहुंचाता है। इसी के ऊपर ही सारी क्रियाएं डिपेंड करती हैं। अगर खून की कमी हो जाए, हीमोग्लोबिन की कमी हो जाए तो आपको बहुत सी प्रॉब्लम देखने को मिल सकती हैं, जैसे कि सिर दर्द होना, सांस फूलना, चक्कर आना, थकान, kamzori या फिर कुछ बीमारियां भी। तो खून की कमी नहीं होनी चाहिए और खून की कमी कैसे पूरी करें इसी के बारे में बात करते हैं। तो उससे पहले जान लें कि खून कितना बॉडी में होना चाहिए, तभी आपको पता चलेगा कि आपकी बॉडी में खून पूरा है या खून की कमी हो रही है। दोस्तों मर्दों की बॉडी में 13.2 से 16.6 ग्राम पर डेसीलीटर खून होना चाहिए, ये आपको सीबीसी टेस्ट से पता चल सकता है। और महिलाओं की बात करें तो 11.5 से 15 ग्राम पर डेसीलीटर तक खून होना चाहिए। तो इतना खून अगर आपकी बॉडी में है तो आपको खून की कमी नहीं है। अगर इससे कम है तो आप अनीमिया की शिकायत हो सकते हैं। यह अनीमिया की शिकायत ज़्यादातर महिलाओं को होती है और मर्दों को हो रही है तो आप कुछ डाइट से अपना खून की कमी को पूरा कर सकते हैं। तो इस Video में बात करेंगे कि आप घर पे ही नेचुरल चीज़ों से अपने खून की कमी को कैसे पूरा कर सकते हैं। तो चलिए Video को जल्दी से शुरू करते हैं। जैसे कि पहला है चुकंदर, जिसे हम बीट रूट कहते हैं। चुकंदर जो है एक तरह से दवाई का काम करता है, इसीलिए लोग कभी-कभी खाते हैं। अगर रेगुलर आप खाएंगे तो आपको लेने के देने भी पड़ सकते हैं, इसीलिए चुकंदर को कभी-कभी खाएँ, जिससे कि आपकी खून जो है पूरा रहे बॉडी में। और खून चुकंदर जो है खाना भी कम मात्रा में ही चाहिए। जब खून की कमी हो तब आप थोड़ा सा इसका जूस पी सकते हैं। इसमें vitamin C, vitamin B, potassium, iron, folic acid ये सब कुछ पाया जाता है, इसीलिए आप चुकंदर का सेवन कर सकते हैं जब बॉडी में खून की कमी हो। नॉर्मल दिनों में करते हैं तो हफ्ते में एक दो बार चुकंदर का सेवन किया जा सकता है। आप इसे पका के भी खा सकते हैं, इसका सैलड भी खा सकते हैं और इसका जूस का सेवन भी कर सकते हैं। जब जूस का सेवन करें तो इसमें नींबू ज़रूर डालें। दूसरा है अनार, जिसे हम पोमेग्रेनेट बोलते हैं। दोस्तों हम जब जूस पीने जाते हैं तो वो थोड़े से अनार ज़रूर डाल देते हैं, अनार के दाने, लेकिन उनसे संतुष्टि नहीं होती। इसलिए आप अनार को घर में लेके आएँ, उसके बीज निकालें और उसका सेवन करें, तभी आपको अच्छा फ़ायदा देखने को मिलेगा। या फिर आप घर पे ही अनार का जूस बनाएं, उसमें संतरे का जूस भी मिला सकते हैं और दो-, दोनों का जूस अगर आप पिएंगे तो खून की कमी जल्दी पूरी होगी। अनार में भी काफ़ी पौष्टिक तत्व पाए जाते हैं, जैसे कि folic acid, vitamin C, vitamin B, तो जिस वजह से आपकी खून की कमी को पूरा किया जा सकता है। अगला है हरी सब्जियां, जैसे कि पालक वगैरह का सेवन कर सकते हैं, ब्रोकली का सेवन कर सकते हैं। इसके अलावा जो भी हरी सब्जियां आती हैं उनका सेवन करें जिनमें कि आयरन की मात्रा ज़्यादा होती है। इसके अलावा विटामिन बी कॉम्प्लेक्स भी होना चाहिए। विटामिन बी कॉम्प्लेक्स भी आपकी खून की कमी को पूरा करता है और खून नया बनाता है। अगला है एप्पल, जिसे हम सेब बोल देते हैं। जो लोग रोज़ एक सेब खाते हैं वो डॉक्टर के पास नहीं जाते, इसी वजह से सेब ज़रूर खाएं। अगर आप एक सेब भी खाते हैं तो उसमें आपको सारे के सारे पौष्टिक तत्व मिल जाते हैं, इसी वजह से सेब का सेवन ज़रूर करें। अगला है खजूर। दोस्तों खजूर भी है, चाहे साइज़ में छोटी होती है लेकिन इसमें पौष्टिक तत्व बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं। इसीलिए जब खजूर आए या फिर सर्दियों में तब भी खजूर का सेवन ज़रूर करें, इसमें भी बहुत सारे पौष्टिक तत्व पाए जाते हैं। अगर आप ऐसे खजूर का सेवन नहीं कर सकते तो दूध में डालकर खजूर का सेवन कर सकते हैं। अगला है गाजर। दोस्तों जब आप जूस पिएं तो गाजर का जूस का सेवन भी कर सकते हैं। थोड़ा सा गाजर का जूस पी सकते हैं या फिर सलाद में भी गाजर का सेवन किया जा सकता है। अगला है टमाटर। दोस्तों टमाटर भी चाहे हम सब्जी में इस्तेमाल करते हैं लेकिन टमाटर भी एक फ्रूट है और इसे फल की तरह अगर आप सेवन करेंगे तो इसमें भी कई तरह के विटामिन मिलते हैं जो कि आपकी बॉडी में खून बनाते हैं और खून की कमी को भी पूरा करते हैं। दोस्तों आपको ड्राई फ्रूट का भी सेवन करना चाहिए और भिगो कर सुबह खाली पेट अगर आप ड्राई फ्रूट का सेवन करते हैं जैसे कि बादाम, किशमिश, अखरोट वगैरह का, तो वह भी खून की कमी नहीं होने देते और खून की कमी है तो उसे पूरा करने का काम करते हैं। अगर आप ये चीज़ें खा रहे हैं फिर भी फ़ायदा नहीं मिल रहा तो कुछ सप्लीमेंट का भी सहारा लिया जा सकता है, जैसे कि विटामिन सी, लिमसी का सेवन कर सकते हैं, फोलिक एसिड का सेवन कर सकते हैं या फिर न्यूरोबाइन फोर्ट का सेवन भी कर सकते हैं, जिसकी वीडियो मैंने ऑलरेडी बनाई हुई है। ये सारे सप्लीमेंट खून बनाने का ही काम करते हैं, तो इनका सेवन करें। एक हफ्ते में ही आपकी बॉडी में खून की कमी जो है वो पूरी हो जाएगी और खून देने की नौबत आएगी, आप एक्स्ट्रा खून दे सकते हैं। तो दोस्तों ये सब था खून की कमी को पूरा करने के उपाय। उम्मीद है वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। तो मिलते हैं नई वीडियो में। Thank you, thank you so much.